हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप भी अगर अपनी स्किन के लिए बहुत ज्यादा टाइम नहीं निकाल पाते हैं और आपको लगता है कि स्किन काफी डल हो जाती है, बहुत ही जल्दी जल्दी से खराब होने लगती है, पैचेस लगने लगते हैं, या फिर आप मेकअप अगर आप कभी कभार कर लेते हो तो मेकअप प्रोडक्ट्स की वजह से आपको स्किन पे दाग पड़ जाते हैं, धब्बे पड़ जाते हैं, या फिर आपको पुराने से पुराने निशान हैं, दाग धब्बे हैं, स्किन काली पड़ रही है, Fairness की कमी है, स्किन पे ग्लो फील नहीं हो रहा है, पूरा दिन काम में लगे रहने के बाद आप एक हाउस मेकर हैं और आपके पास अपनी स्किन को देने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं है, पार्लर हम नहीं जा सकते, स्किन बहुत ही बुझी बुझी सी मुरझाई मुरझाई हो रही है, तो चलिए आज आपके लिए लेकर आई हूं वन मिनट fairness treatment. सिर्फ एक मिनट दीजिए अपनी स्किन को और चेहरा बनेगा गुलाबी, निखरा हुआ, उजला हुआ और बहुत ही प्यारी स्किन हो जाएगी। उम्र आपकी कुछ भी है, आप ये आज वाला रेमेडी यूज कर सकते हैं। आपको लेना है कच्चा दूध। कच्चा दूध सभी स्किन टाइप्स के हमेशा ही सूट करता है। आपकी स्किन पे पिंपल्स हो या आपकी स्किन पे दाग धब्बे हो, झुर्रियां हो, झाइयां हो या फिर डार्क पैचेस हो, सन टैन का प्रॉब्लम हो, हमेशा हमारी स्किन के लिए बेस्ट रहता है कच्चा दूध। उसमें डालिए दो चार बूंदे रोज वाटर की। रोज वाटर में प्राकृतिक गुण है हमारी स्किन को क्लीन करने के और निखारने के, गुलाबी निखार देने के। अगर आपके पास घर में रोज का फ्लावर हो तो आप उसकी पेटल्स को क्रश करके भी डाल सकते हो। साथ में मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ चम्मच के करीब बीट रूट पाउडर। मेरे पास बीट रूट यानी चुकंदर का पाउडर अवेलेबल है तो मैंने ये यूज किया है। आपके पास पाउडर ना हो तो आप चुकंदर का जूस भी डाल सकते हो। हल्का सा चुकंदर काटो, उसको कद्दूकस करो, छिलका भी उतारने की जरूरत नहीं है, सिंपल कद्दूकस कर लीजिए, निचोड़ के जूस डाल लीजिए। साथ में मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी मैं ये हमेशा आपको दिखाती हूँ, यूज करती हूँ और काफी टाइम से है मेरे पास ये वाली कस्तूरी हल्दी। और बीट रूट पाउडर मैंने इस कंपनी का लिया हुआ है, ये भी काफी पुराना मेरे पास ये रखा हुआ है। रेगुलर मैं अपनी इसको skin care में, बालों के लिए हम यूज करते हैं बीट रूट को। तो जैसे कि मैं आपको बता रही थी कि आपके पास भी अगर बीट रूट पाउडर की अवेलेबिलिटी ना हो तो आप उसको जूस ले सकते हैं। कस्तूरी हल्दी ना हो तो किचन की हल्दी ले लीजिए, थोड़ी कम क्वांटिटी में लेना है उसको। और उसके बाद इन तीनों चीजों को आप अच्छे से मिक्स करेंगे, दूध को, कस्तूरी हल्दी को, बीट रूट पाउडर को और हमारे बढ़िया से रोज वाटर को। सब चीजें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। आपको कोई यहाँ पे थिक सा आ, कोई पैक नहीं बनाना है, जस्ट एक ही सिरम की तरह आपको बनाना है और डेली दिन में एक बार अपने चेहरे पे आपको इसको रब कर लेना है। किसी भी टाइम कर लो, चेहरा धो के कर लो, नहाने के बाद कर सकते हो, फ्री हो गए हो तब कर लो, नहाने से पहले अप्लाई कर सकते हो, रात को सोने से पहले कर सकते हो, जब भी आपको टाइम मिले बस अपनी स्किन पे एक मिनट के लिए इस चीज को लगा लो। आपकी स्किन इतनी बेहद, इतनी प्यारी, गोरी, चमकदार, उजली उजली हो जाएगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे और आप कहेंगे कि ये एक सिंपल सा रेमेडी मैंने पहले आपके साथ शेयर क्यों नहीं किया। इतनी अच्छी स्किन treatment है, इतना ही प्यारा ग्लो देगा ये आपकी स्किन पे कि बस आप देखते रह जाएंगे। हमारी स्किन पे हम जितने भी प्रोडक्ट्स यूज करते हैं, फिर चाहे वो मेकअप प्रोडक्ट्स हो या कुछ भी हो, हमारी स्किन एजिंग रीजन हो सकता है और सूरज की रोशनी रीजन हो सकता है, मौसम हो सकता है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिससे कि हमारी स्किन डल होती है, डैमेज होती है, हमारा खाना पीना हो सकता है। तो अपनी स्किन को रेगुलर रिपेयर करना बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं आपने एक बार कोई रेमेडी लगाई और उसको फिर छोड़ दिया ये सोच के कि हमने तो बढ़िया से रेमेडी लगा ली और हमारा treatment हो गया, ऐसा नहीं है। रेगुलर जैसे हम खाना खाते हैं ऐसे ही अपनी स्किन को भी खाना खिलाना, हेल्दी फूड देना बहुत जरूरी है। एक मिनट के बाद आपका चेहरा ड्राई हो जाएगा। उसके बाद आप नॉर्मल पानी से चेहरे को वॉश कर लीजिए। उजला निखार, बहुत प्यारा ग्लो आप देख सकते हैं। अच्छा देखिए, मुझे रिसेंटली ये दो पिंपल्स हो गए हैं। आ, मुझे ये अधिकतर पीरियड्स के दौरान या वैसे भी इस तरह से एवरी मंथ पिंपल्स हो जाते हैं। तो मैं आपको एक ये दावा करती हूं कि ये जो रेमेडी है, आप अगर सात दिन तक लगातार अपने पिंपल्स पे भी यूज करते हैं तो आपके पिंपल्स के साथ साथ आपके जो पिंपल्स के मार्क्स हैं वो भी खत्म हो जाएंगे। तो मेरे भी देखिए हर बार ही मुझे पिंपल्स होते हैं, लेकिन रेमेडीज से वो बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं, हमेशा चेहरा साफ हो जाता है। तो I hope आपको मेरा आज का ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा, इजी लगा होगा। तो चलिए ये वन मिनट अपना स्किन रिजाइम करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ, बाय बाय।